लगाने में कितने आसान है, कितने देर तक टिकेंगे, जंग कब लगेगा, आपको क्या केयर करनी है इसकी, ये सब चीजों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानकारी लेने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो अंत तक देखिए। हेलो किसान साथियों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं एक वीडियो लाया हूँ जिसमें सोलर फेंसिंग के बारे में थोड़ी सी डिटेल में जानकारी होने वाली है। अगर आपको सोलर फेंसिंग क्या है ये नहीं पता, यहाँ पे आई बटन पे एक लिंक आ रहा होगा, उस पर आप क्लिक करके जान सकते हैं कि सोलर फेंसिंग क्या है। पर इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि सोलर फेंसिंग के साथ कौन से कौन से वायर आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो उसकी अगर जानकारी आपको चाहिए और आपको अगर आपके सोलर फेंसिंग के वायर में बेस्ट डिसीजन लेना है तो ये वीडियो आप अंत तक देखिए। और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए ताकि ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। अभी इसमें बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है मार्केट में, तो तरह तरह के वायर मिल जाते हैं दोस्तों, लेकिन दो वायर जो है वो मेनली क्वालिटी प्रोडक्ट्स माने जाते हैं। एक है उसमें से क्लच वायर जो कि 1.5 mm में आता है और एक है high tensile wire जिसका टेक्निकल नाम है A C S R high tensile 12 gauge wire. तो ये दोनों में से एक का ही कॉम्बिनेशन आपको जो है करना है। बाकी जो है नॉर्मल जीआई वायर करके कोई फायदा नहीं, सेंटरिंग वायर करके कोई फायदा नहीं, और बार्ब्ड वायर जो होता है कटीले तार, वो तो इसमें अच्छा रिजल्ट भी नहीं देता, तो वो भी करके कोई फायदा नहीं। तो इस वीडियो में हम दो वायर के बारे में बात करने वाले हैं और उसका सब जानने वाले हैं। लगाने में कितने आसान है, कितने देर तक टिकेंगे, जंग कब लगेगा, आपको क्या केयर करनी है इसकी, ये सब चीजों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानकारी लेने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो अंत तक देखिए। तो पहला मुद्दा लेते हैं कंडक्टिविटी का। कंडक्टिविटी का मतलब होता है कि इसमें से करंट जो है वो कितने तेज गति से अच्छे तरह से ट्रैवल कर सकता है, पास कर सकता है। अगर आप प्लास्टिक की तार यूज करेंगे तो कंडक्टिविटी जीरो रहेगी क्योंकि प्लास्टिक में से करंट नहीं जाता। और अगर आप मेटल की, अच्छे मेटल की वायर यूज करोगे तो उसकी कंडक्टिविटी अच्छी रहेगी। इस इन दोनों वायर में कंडक्टिविटी काफी अच्छी है, पर एसीएसआर वायर जो है वो स्पेशली कंडक्टिविटी के लिए ही यूज किया जाता है। आपने बड़े बड़े टावर देखे होंगे लाइन के, उनमें भी एसीएसआर वायर यूज किया जाता है। पावर स्टेशन तक के भी लाइन ले जाने के लिए एसीएसआर वायर यूज किया जाता है क्योंकि ये एल्यूमिनियम और स्टील का बना होता है, इसलिए इसमें कंडक्टिविटी बहुत जबरदस्त मिलती है। तो अगर आपको सालों तक के आपके फेंस में कंडक्टिविटी रखनी है तो आप high tensile wire को चूज कर सकते हैं। क्लच वायर में भी कंडक्टिविटी का कोई हाल बहुत बुरा नहीं है। क्लच वायर भी जीआई से बना होता है, गैल्वेनाइज्ड आयरन से, और आयरन भी एक अच्छा कंडक्टर है, तो इसमें भी आपको करंट की मात्रा में कोई कमी नहीं आने वाली। पर अगर आपको बेस्ट ऑफ द बेस्ट चाहिए तो आप एसीएसआर वायर यानी कि high tensile wire को चूज कर सकते हैं। और दूसरा मुद्दा आता है लॉन्जेटिविटी का। लॉन्जेटिविटी मतलब कि ये प्रोडक्ट आप एक बार खरीदने के बाद आपको कितने साल तक ये चलेगा। लॉन्जेटिविटी के बाद में भी एसीएसआर वायर जो है, high tensile wire जो है, वो क्लच वायर को बहुत ज्यादा पीछे छोड़ देता है। High tensile wire आपको 25 साल तक कोई दिक्कत नहीं देने वाला, क्योंकि इसमें एल्यूमिनियम और स्टील का यूज होता है जिसमें रस्ट काफी कम लगता है, तो इसीलिए ये बहुत अच्छी तरह से चलता है। और जो 1997 में और 1998 में जो इंस्टॉलेशन किए हैं एसीएसआर वायर के, वो आज तक अच्छी कंडीशन में है, उसको बिल्कुल रस्ट नहीं लगा है। तो आज आप अगर इंस्टॉलेशन करेंगे तो उसमें भी रस्ट नहीं लगेगा। क्लच वायर भी बहुत खराब नहीं है, लेकिन 25 साल की लाइफ आप क्लच वायर से एक्सपेक्ट बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि क्लच वायर जीआई मटेरियल से बना और उस पर जिंक की कोटिंग होती है, तो कोटिंग जब उड़ जाती है या फिर जैसे हेवी रेन्स होते हैं या फिर जहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा होती है, जैसे अगर आप कोस्टल रीजन में रहते हैं, कोकन में रहते हैं, केरला में रहते हैं, तो वहाँ पे क्या प्रॉब्लम होता है कि ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा होती है, इसकी वजह से क्या होता है कि क्लच वायर में रस्ट लगने का चांस ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा होता है ht wire से। तो अगर आप ऐसे किसी इलाके में रह रहे हैं तो मैं बोलूंगा कि आप क्लच वायर से थोड़ा दूर रहिए और आप high tensile wire को ही प्रीफर कीजिए। वायर वो भी खराब नहीं है क्योंकि प्राइस उसकी बहुत कम आती है। तो अगर आपको पाँच छह साल के लिए चलाना है उसको तो क्लच वायर आपको अच्छे से काम निकाल के देगा, नो प्रॉब्लम। बट अगर आपको अच्छा वायर चाहिए जो आपको बहुत दिनों तक टिके तो आप high tensile wire acsr wire को प्रीफर कर सकते हैं। अब सबसे बड़ा मुद्दा फार्मर्स का ये होता है कि प्राइस, भैया क्लच वायर की प्राइस बहुत कम है इसलिए हम क्लच वायर ही लेंगे, चाहे वो हम दो साल चले, तीन साल चले या पांच साल चले, हमें कोई लेन देन नहीं है, हमें क्लच वायर ही लेना है। पर प्राइस को आप थोड़ा अलग पर्सपेक्टिव से देखिए। मान लीजिए अगर आपने पच्चीस साल पहले शक्कर खरीद के रख दी होती तो शक्कर का आज रेट क्या है, तेल का रेट क्या है, पेट्रोल का रेट क्या है। ht wire आपको बहुत ज्यादा दिन तक टिकने वाला है तो उसकी प्राइस जो है वो सालों के हिसाब से कम ही होने लगेगी। क्लच वायर आपका दो तीन साल चलेगा और आपको फिर रिप्लेस कराना पड़ेगा, दूसरा वायर लेना पड़ेगा, उसका भी खर्चा होगा, उसमें लेबर का भी खर्चा होगा, फिर से लगाने का भी खर्चा होगा। तो लॉन्ग टर्म में high tensile wire की कॉस्ट बहुत कम जाती है और शॉर्ट टर्म में क्लच वायर की प्राइस अच्छी जाती है। तो मान लीजिए अगर आप अगर मीटर के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं तो क्लच वायर का जो कॉस्ट है वो टू रुपीज पर मीटर अच्छे क्वालिटी के वायर का होता है। क्लच वायर में बहुत ज्यादा डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटी मिलती है, नब्बे रुपए किलो से वायर मिलते हैं, बट वो लेके कोई फायदा नहीं है। क्लच वायर अगर आप अच्छा जिंक कोटेड लेते हैं तो उसकी कॉस्ट भी आपको टू रुपीज पर मीटर के हिसाब से पड़ेगी और high tensile wire की जो कॉस्ट है आपको छह रुपए पर मीटर के हिसाब से पड़ेगी। तो आप इसमें भी डिसाइड कर सकते हैं कि आपको क्या लेना है और क्या नहीं लेना है। और एक बड़ा सवाल किसानों को ये होता है मेंटेनेंस के बारे में। एक बार लगाने के बाद चीज में मेंटेनेंस क्या है, आप गाड़ी भी खरीदते हैं फिर कुछ भी खरीदते हैं तो पहले पूछते हैं कि इसका मेंटेनेंस क्या रहेगा। ht wire में मेंटेनेंस जीरो के बराबर, एक बार आप लगा दीजिए और वो अगर इंसुलेटर में फिट हो जाता है और अच्छी तरह से आपने फेंसिंग कर ली है तो आपको फिर कोई मेंटेनेंस करने की जरूरत नहीं, आपको देखने की भी जरूरत नहीं कि क्या हो रहा है वायर के साथ में। क्लच वायर में थोड़ा बहुत मेंटेनेंस का स्कोप रहता है, आपको चेक करना पड़ेगा कि कहीं कॉर्नर्स में या फिर कहीं जहाँ पे आपने ट्राई किया है वहां पे रस्ट पकड़ रहा है कि नहीं, वो आपको चेक करना पड़ेगा थोड़ा। वो भी आप अगर ह्यूमिड एरिया में रहते हैं तो। पर एक मेंटेनेंस तो ये आता है कि क्लच वायर थोड़े देर के बाद आपका पांच छह साल बाद जब उसकी लाइफ खत्म हो जाएगी तब उतना रस्ट हो जाएगा कि वो टूट जाएगा, तब आपको वो लेयर्स को चेंज करना पड़ेगा। वो एक मेंटेनेंस क्लच वायर में आपका रहेगा, पर ht wire में ऐसा कोई मेंटेनेंस आपको नहीं रहेगा। और अभी एक सवाल है कि क्या ये दोनों वायर सीसीएम मशीन के साथ चलते हैं? तो हाँ जी, बिल्कुल सीसीएम मशीन के साथ ये दोनों वायर चलते हैं। हम दोनों वायर बेचते भी हैं और दोनों वायर प्रमोट भी करते हैं। अगर आपको सीसीएम मशीन के साथ, इंसुलेटर्स के साथ दोनों वायर का कोटेशन लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसमें जाके आप आपका पेरीमीटर डालिए, आपको कितने कोने हैं, कितने लेयर्स करने हैं, वो सब डालिए और आपको जो कोटेशन तीस सेकंड के अंदर आपके ईमेल पे आ जाएगा। एकदम फास्ट सर्विस है, तीस सेकंड के अंदर आपको कोटेशन आपके ईमेल बॉक्स में मिल जाता है। तो इसमें कंक्लूजन एक ही है कि अगर आपको सस्ते में थोड़े टाइम के लिए अगर फेंसिंग करवानी है तो आप क्लच वायर के साथ जा सकते हैं, और अगर आपको एक बार परमानेंट फेंसिंग करवानी है तो आप high tensile wire के साथ जा सकते हैं। High tensile wire के साथ में जीआई पोल का कॉम्बिनेशन एकदम जबरदस्त जाता है, जो कि आप अभी वीडियो में देख ही रहे होंगे। जीआई पोल के साथ अगर आप high tensile wire use करते हैं तो आपको 25 ईयर्स तक कोई देखने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी देखने की जरूरत नहीं है। जबरदस्त कॉम्बिनेशन है, जबरदस्त काम करेगा। पर अगर आप क्लच वायर की फेंसिंग करते हैं तो उसमें वुडन पोल भी यूज कर सकते हैं, एमएस एंगल पोल भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि उसका टेंशन ज्यादा नहीं होता और उसको टेंस रखना भी नहीं पड़ता जैसे high tensile wire को रखना पड़ता है। तो उसमें आप कोई भी पोल यूज कर सकते हैं।
और उसमें आपका बहुत ज़्यादा पैसा बचेगा। अगर आपको पैसा बचाना ये मेन उद्देश्य है आपका, मेन आपका रीजन है, तो आप क्या करिए, क्लच वायर की फेंसिंग का कोटेशन निकाल लीजिए और अगर आपको एक बार के लिए परमानेंट सोल्यूशन चाहिए तो आप high tensile wire की फेंसिंग की तरफ जा सकते हैं। और इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप हमसे high tensile wire का कोटेशन लेते हैं तो हम उसमें इंस्टॉलेशन भी प्रोवाइड करते हैं। हम पोल्स भी लगा के देते हैं, वायर भी लगा के देते हैं, इंसुलेटर भी लगा के देते हैं, पूरा इंस्टॉलेशन हम पैन इंडिया में करवा के देते हैं। तो आप अभी जाइए, अभी कोटेशन लीजिए और अगर आपको कुछ भी दिक्कत है इन दोनों वायर के बारे में या फिर सोलर फेंसिंग के बारे में या फिर इंसुलेटर के बारे में, तो हमारा पूरा एक प्लेलिस्ट नीचे आपको लिंक में मिलेगा जिसमें हमने सारी जानकारी डाल के रखी है। हर टॉपिक पे एक वीडियो मिलेगा आपको, तो आपको जो आपका बाइंग डिसीजन है, परचेसिंग डिसीजन है, उसको करने में आसानी जाएगी। और इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पे रोज आती रहती है, रोज, तो आप बिल्कुल भी इसको मिस आउट मत कीजिए। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।